क्या आप एक Occupational Health and Safety Advisor हैं और आप Australia में काम करने, रहने या स्टडी करने के चुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए हैं। इस वीडियो में, हम आपको ऑस्ट्रेलिया में Occupational Health and Safety Advisor के Career Scope और Profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें। थेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया Immigration Information Channel A to Z Immigration Updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत हैं। ऑस्ट्रेलिया में Professionals के लिए Skills और Career Scope पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हैं। इस वीडियो में हम Occupational Health and Safety Advisor से एक Australia I Amplier की Job Profile से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे। हम Occupational Health and Safety Advisor के लिए उप्यूक्तून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहां Occupational Health and Safety Advisor को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हम Occupational Health and Safety Advisor के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यून्तम एजूकेशन और एक्स्पिरियंस की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल, लेवल, लाइसेंस और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं। हम Occupational Health and Safety Advisor के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्या आयू वर्ग पर भी चर्चा करेंगे। Current Job Openings, पिछले पांच सालों का Analysis, Future Expectations और Career Scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम Occupational Health and Safety Advisor के औसतन सापताहिक वाकावर्ज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग वीजा आप्शन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं ऑस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनिन्ट रेजिडिन्सी पाने और इस प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा आप्शन्सू तो पूरी चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन पे। आस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुल्जा हुआ प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक कोड के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस कोड को Australia-New Zealand Standard Classification of Occupation यह ANZSCO Code कहा जाता है. यह ANZSCO Code आपको किसी भी प्रफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है. Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS-IN Codes के रिचता हैं. और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर Evaluate और Revise किया जाता है. तो चलिए अब आपके व्यवसाए के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं. Occupational Health and Safety Advisor के Profile का ANZSCO Code 251312 है. ABS के Original Content की Authenticity को बरकरार रखने के लिए, Profile Description और कुछ दूसरे तथियों को, हम यहां इंग्लिश भाषा में ही देखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे. Occupational Health and Safety Advisor develops, implements and evaluates risk management policies and programs, trades employees in occupational health and safety procedures, monitors and audits the workplace, and records and investigates incidents to ensure safe and healthy working conditions. Australia में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं जहां आपके Profile के Candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं. आए एक बार कुछ जरूरी जॉब सेक्टर्स और इंडस्ट्रीज पर नजर डालते हैं. Occupational Health and Safety Advisor के Profile पर काम करने वाले ज्यादा तर Candidates मुख्य रूप से Public Administration और Safety, Mining और Construction में कार्यरत हैं. आस्ट्रेलिया में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है. एक Occupational Health and Safety Advisor के Profile पर काम करने के लिए आपके पास Bachelor Degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है और Occupational Health and Safety Advisor का Skill Level एक है. और न्यूजीलेंड के हिसाब से इस ग्रुप के जॉब लेवल में Bachelor Degree और Higher Qualification की जरूरत होती है. इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगहा पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित Experience भी काम आ सकता है. अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की जरूरत भी हो सकती है. अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो आपको Migration Skills Assessment की जरूरत रहती है. जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरूरत की जाती है. हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Criteria और Experience की अलग-अलग जरूरते होती हैं. अगर आप Occupational Health and Safety Advisor के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष Experience की जरूरत है. यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirement सिर्फ Skill Assessment के लिए मानने है, परंतु Employees की Job के लिए Experience Requirement इस से अलग हो सकती है. आइए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किसुम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है. Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके Profile पर जॉब करने वाले लोगों का Main Age Group 49-54 वर्ष है और औसतन आयू जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है. तो आईए अब आपके Profile में पूरुश तथा महिलाओं की औस्ट्रेलिया में ज्यादातर Profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers फुल टाइम या पार्टाइम बेसिस पर काम करते हैं. फुल टाइम या पार्टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है. अगर हम आपके प्रोफाइल की बात करें तो, Occupational Health and Safety Advisor के प्रोफाइल के 90.4 लोग फुल टाइम काम करते हैं. इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफते में एवरेज काम करने का टाइम 41.1 घंटे हैं. जोब ओपनिंग्स की गिंती, कमपनी टर्नोवर और एम्पलॉइमेंट ग्रोथ के उपर निर्भर करती है. पिछले पांच सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपेक्टेड जोब ओपनिंग्स 10,001 से 25,000 के बीच हैं. ओक्यूपेशनल हेल्थ और सेफ्टी एडवाइजर के केस में यह गिंती और सतन सत्र पर है. ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी व्रिद्धी दर प्राप्ट कर सकता है. ऐस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉडी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत होती है. अगर हम Occupational Health and Safety Advisor के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेंस में ज़रूरत हो सकती है. अब हम सबसे महत्वपून फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टड़ी करेंगे. अस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है. ABS के हालिया सवे के मुताबिक, Occupational Health and Safety Advisor का ओसतन सापताहिक वेतन टैक्स डिड़क्शन से पहले 1495 AUD है. जिसमें से आपके सालरी स्लाब के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है. अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application File करना चाहते हैं तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Skill Assessment है. इसके अलावा कुछ केसे में, जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आम तोर पर Migration Skill Assessment के Positive Result की जरूरत होती है. आस्ट्रेलिया में विभिन्ट प्रोफाइल काटेगरीज के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं. अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अप्लाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे. हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे. यहाँ आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शिन्स को देख सकते हैं. लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें. क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के आंद तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के PR प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं अगर आप फिल हाल आस्ट्रेलिया में है या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी ऑस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाइ करना चाहते हैं तो एक professional के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, job options धूणना तथा सही तरीके से job के लिए अप्रोच करना होता है। एक अच्छी Australian job प्राप्त करने के सफर में कई जरूरी steps शामिल होते हैं जैसे कि Australian style resume बनाना, cover letter तैयार करना, उच्छे job पॉटल खोजना, अपने sector की jobs के लिए online या offline अप्लाइन अप्लाई करना तथा online, offline interviews के लिए तैयारी करना, अपना bio data तथा resume तैयार करने से पहले, आपक क्या expect करता है, एक अच्छी तरह से तैयार किया गया resume recruiter का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीदवारों से श्रेश्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशा, keywords और कुछ छोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम resume को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक professional Australian style resume तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी expert resume writing team की सेवाई ले सकते हैं, या हमारी resume से संबंधित videos को देख सकते हैं, जिसमें Australian standards के हिसाब से एक perfect resume लिखने की जानकारी उपलब्ध है, औस्ट्रेलिया सरकार ने job active नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्ववयापी सेवा दी ह है, अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरीए, job active, employers और jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है, बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है, इसके इलावा आप हमारी team के साथ अपना CV भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप direct employers और employment agencies के हमारे valuable network को आपके लिए Adzuna, Career One, Career Jet और Indeed Australia, Australia में online नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है, इसके इलावा top 15 job portals की एक detailed list भी download करें जहां आप अपनी profile के लिए Australia में सबसे suitable employment का अवसर पाने के लिए online apply कर सकते हैं, अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्ध visa sub classes के बारे में सं और visa sub classes हैं जिनके जरिये एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है, इन visa sub classes को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो है skilled migration visas, subclass 189 यो की permanent residency पाने की direct subclass है, state या regional nomination visas, subclass 190 और 491 यो state nomination के द्वारा पी आर तथा टियार पाने के रास्ते हैं permanent residence, skilled regional visa subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं employer sponsored visas, subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप employers से सीधी sponsorship या nomination के थू पी आर तथा वक्परमिट प्राप्त कर सकते हैं business innovation, investment और entrepreneur stream visas, subclass 888 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में invest करके या फिर किसी innovative idea यो की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा वक्परमिट प्राप्त कर सकते हैं कुछ specific targeted sectors के लिए global talent visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्क प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्द तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि Occupational Health and Safety Advisor के profile के लिए कौन से visa subclasses खुले हैं तो आप description में दिये गए लिंक पर क्लिक करें आप Occupational Health and Safety Advisor के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Occupational Health and Safety Advisor है इस सीरीज में आपको Occupational Health and Safety Advisor के लिए Permanent Residency फाइल करने की step-by-step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में Study और Settle होने के लिए उपलब्ध वीजा विकल्प और वीजा सब काटेगरीज हैं तो आईए इसकी एक संक्षिप जलग देखते हैं अगर आप एक स्टूडेंट हैं और Occupational Health and Safety Advisor बनना चाहते हैं आस्ट्रेलिया पढ़ाई और Settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक स्टूडेंट सब क्लास 500 के तहट अपना Study विजा फाइल कर सकता है हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब क्लास 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद Work Permit भी मिलता है जिसे Post Study Work Visa कहा जाता है अगर आप Study Visa में इंटरिस्टेड हैं और अपने लिए Best Colleges और Universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो Study Visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करके Expert Advice ले सकते हैं इस वीडियो के लिए हमारी टीम ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी टीम को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ सरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ हिक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहिर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुम्किन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees ढूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube channel को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे